हर्याना एच नाइन पियर्म नुश्यनल में आप सबता स्वागत है आई आपको कराते हैं ख़बर स्प्रिधान गृप स्पेशली डीलिन आइमची खर्खोदा कॉंटेक्ट अस 93 555 50 009 96 439 7100 765 0027 000 www.pridhangroup.com नमस्कार दोस्तों अब हम बताएंगे आपको कि जो नई प्लानिंग एचसाइडीसी ने की है मारुप्ति के लिए और दूसरी जो आईमटी का सेकेंड फेज इसके लिए की है वो कहां कहां से की है कहां कहां से बांडरी बनेगी कौन सा एरिया अठावन सो एककड का लिया गय जापि बनने लगरी है सोटी गाओं में वहां से जो कोरण कोरना बना है जो निकाला है उसका देरहाए उसको चलेगी करीब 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 कीतना चलेगी 10 चैलेँंट उकर जाएगा इसको करोष करते वे बांडरी से की बिल्कुल सीध में चलते उयैं को रोश करने के बाद फिर पूरों की दिशा में लड्रामन और जो सोटी मारग है सोटी लड्रामन मारग उस पे जाके टकराएगी बुड के जैसे अब उस रोड की बाउंडरी बन जाएगी उस रोड के साथ साथ चलते हुए लड्रामन गाउं के बारी छोर पर बारी छोर से राइट लेगी अगर वहां से चले हैं तो राइट लेके गाउं की फिर नीश से चलेगी फिर एक रोड आएगा उस रोड को भी करोश कर देगी गाउं के फिर नीश से चलते हुए फिर आगए जाके काण उंदा की तरफ जो रास्ता जाता है उस रास्ते से चलेगी उस रास्ते पर आ पूले गी यह बाूंडरी से मुढके जो रास्ता है उसी रास्ते से जाएगी फिर गाओं को टच करेगी गाओं के बाँ इछ जो जो पंचाईती लेंड है कुणाशी गाओं की वहां से जाएगी और इससे आगे जाके जो जो फिर कुणाशी से जो सोर खेडी का जो रोड है उस रोड से जाते हुए ये केमपी से टकराएगी फिर केमपी से ये चलेगी इसमें उत्तर की दिशा में फिर आ जाएगा जम्मू कट्रा एक्सपरेक्सवे का पॉइंट जो केमपी पे बनाये जा रहा है उस पॉइंट की जमीन इसमें छोड़ दी गई है जैसा कि आपको नक्से में भी दिख रहा होगा वो पॉइंट को छोड़के फिर केमपी के साथ साथ चलेगी और फिर आके जो मुझूदा बांडरी की हुई है केमपी के साथ साथ उससे आके टकराएगी उसमें पाई गाउं की जमीन रहेगी पहलाजपूर की र जाता है वो बिल्कुल बीच में रहेगा इसके और जो कुलासी से खेडी जसोर खेडी की तरफ जो रास्ता जाता है वो इसकी बांडरी बनेगा एक बांडरी इसकी जो बाहदुर्गड बाला रास्ता है सोटी से बाहदुर्गड बाला सोटी से लड़रामन लड़रामन से आपको जादा गरीन दिखाई दे रहा है और कहीं थोड़ा-थोड़ा गरीन दिखाई जारी है जो की सोटी गाओं में ज्यादा है और लडराउंड गाओं में भी ज्यादा है और कुलासी गाउं में भी ज़्यादा है ये गाउं दिखा रखे हैं जहाँ पे पंचायती लेंड ज़्यादा है हाला कि 501 ही पंचायती लेंड है जो अठावन सो एकड में शामिल की गई है यह हमने इसकी आज आज आपको बाउंडरी बता दी है अगे हम आपको बता देंगे ये किस किस किला नंबर में से बाउंडरी जाएगी कौन कौन से किला नंबर इसमें शामिल किये गएगा लगत से जो सफेद मूतिया होता है उसका इलाज होता है हम आखों में आपरेशन करते हैं लेजर मशीन से आपरेशन होता है आखों के अंदर से हम सफेद मूतिया निकाल देते हैं और उसके बाद आखों के अंदर हम एक लैंस बिठा देते हैं उस लेंज से मरीज का अल्मोस्ट दूर का वीजन नॉर्मल हो जाता है बट नस्दिक के लिए उनको चश्मा लगाना पड़ सकता है बच्चों के चश्मों की विकास के लिए प्रताप स्कूल खरकोदा का चेहन करें ताकि आपके बच्चे संसकार, सिक्षा, टेक्नोलजी, खेल, स्वास्थे एवं सांस्कृतिक गतिवीधियों द्वारा विदेशों में तिरंगा फहराते हुए इंजीनियर, डॉक्टर, आज नेता बनकर देश एवं विदेशों में उच्च पदों को सुशोबित कर सकें